में आए हुए रिजनिंग के क्वेश्चन के ऊपर दोस्तों, जिसके अंदर मैं आज आप लोगों को 100% सबूत देने वाला हूं। इसका आंसर डिलीट नहीं करना चाहिए था दोस्तों, जबकि ये क्वेश्चन इस तरीके के क्वेश्चन एसएससी में खूब आए हुए हैं दोस्तों। लोगों से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट करता हूं वीडियो को पूरा देखना दोस्तों, और कभी इन चीजों के लिए बोलता नहीं हूं, लेकिन आज मजबूरी है, बोलना पड़ेगा। इस वीडियो को इतना शेयर या लाइक कर दीजिए ताकि ये उन लोगों तक पहुंच जाए जिन लोगों की गलती की सजा हम भुगत रहे हैं दोस्तों। ऐसे अभ्यर्थी भुगत रहे हैं जो कुछ पॉइंट कुछ मार्जिन की वजह से अपनी नौकरी से हाथ धो के अभी बैठे हुए हैं। और आज सबूत के तौर पर मैं आप लोगों को एसएससी, मेरे पास पेपर भी है, मेरे पास ऑफिशियल आंसर की भी है, मेरे पास सारे सबूत इसके खिलाफ उपलब्ध है दोस्तों। तो एसएससी में आए हुए, ऐसा नहीं है एक ही पेपर में आए हुए, एसएससी में दो तीन पेपरों में आए हुए क्वेश्चन भी आप लोगों को बताऊंगा। और आप लोगों को बताऊंगा कि जब एसएससी ऐसे क्वेश्चनों को डिलीट नहीं करती तो बोर्ड ने या फिर ऐसे अभ्यर्थियों ने जिसके ऊपर, जिन्होंने इनके ऊपर ऑब्जेक्शन लगाया था, उनकी गलती की वजह से कितने सारे अभ्यर्थियों को नुकसान हो रहा है दोस्तों। तो चलिए सबसे पहले आप लोग एक्सप्लेनेशन देख लीजिए दोस्तों।
तो देखिए दोस्तों, ये वो क्वेश्चन है जो कि Computer Anudeshak paper reasoning question number six master paper के अनुसार है दोस्तों, और एक ये सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है। इसमें क्लियरली बताया गया है कि छह लोग इस तरीके से उत्तर दिशा में मुंह करके बैठे हुए हैं। आर जो है पी और टी के बीच पे है, एस अंतिम छोर पर नहीं है, क्यू टी के एकदम दाईं बैठा है और दाईं छोर पर यू नहीं है। तो इसमें पूछा है आर के एकदम बाईं ओर कौन है, जो जिसका आंसर दोस्तों पी आया है हम लोगों के हिसाब से। लेकिन जिन लोगों ने बोर्ड में ऑब्जेक्शन लगाया है वो लोग कह रहे हैं कि इसका मल्टीपल आंसर आ रहा है। और जो सबसे बड़ी लड़ाई है ना दोस्तों वो है इसके ऊपर, ये आर पी और टी के बीच में बैठा हुआ है। इंग्लिश में भी इसमें अगर आप देखना चाहो तो इसमें लिखा हुआ है R is sitting between P and T. अब ये लोग कह रहे हैं कि इसमें ऐसा कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि जो आर है ना वो बिल्कुल पी और टी के बीच में बैठा है, यानी कि कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं ऐसे। इसमें पांच आर्ग्यूमेंट इन लोगों ने बनाए हैं जो कि कुछ इस तरीके से बनाए हैं। अब जो हम मान रहे हैं ना दोस्तों, वो तो हम इस तरीके से मान रहे हैं कि आर जो है वो पी और टी के बीच में बैठा हुआ है, जैसे कि एक तरीके से आप मान सकते हो पहली लाइन में लिखा हुआ है। लेकिन ये लोग कह रहे हैं कि जरूरी नहीं है, इन्होंने ऐसा लिखा हुआ है कि बिल्कुल भी बीच में नहीं, यानी कि बिल्कुल वर्ड इसमें होना चाहिए था इन लोगों के हिसाब से। इस वजह से इन लोगों ने इस क्वेश्चन को डिलीट करवाया है। और ये लोग जो आर है उसकी पोजीशन पी और टी के बीच में कहीं भी बना रहे हैं, यानी कि इनके बीच में कुछ और लोगों को, को भी बैठा रहे हैं दोस्तों। अब मैं आप लोगों को इसका एक प्रूफ देने जा रहा हूं दोस्तों। इसका मेरे पास ऑफलाइन पेपर भी है, अगर इन लोगों को ज़रूरत पड़े तो मुझसे कॉन्टैक्ट कर ले मेरी मेल पे, मैं आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा दोस्तों। अब देखिए, आप सबसे पहले देखिए एसएससी 22 जून 2014 का ये पेपर है दोस्तों, ऑफलाइन पेपर है। आप चाहें तो इसका कोड लिख सकते हैं, triple nine T G nine paper का कोड है दोस्तों। और ये S S C C H S L यानी कि S S C S I और सी एच एस एल दो पेपर मैं आप लोगों को दिखाऊंगा दोस्तों। तो ये तो एस आई वाला पेपर है, सी पी ओ का जो होता है दोस्तों। और इसके अंदर यदि आप आ जाएंगे दोस्तों तो क्वेश्चन नंबर 24 मैं आप लोगों को वही चीज़ यहाँ एक्सप्लेन करने वाला हूँ जो बिल्कुल उसके अंदर है। देखिए इसमें लिखा हुआ है six of my colleagues are sitting on the first row, यानी कि पहली लाइन पर बैठे हुए हैं। और देखिए इसके अंदर भी वो लाइन मौजूद है, Bani is between Sheila and Kumar, यानी कि बाणी शीला और कुमार के बीच में बैठी हुई है। और जबकि एसएससी ने जो इसका आंसर है, मैं आपको इसका पहले एक बार हिंदी वर्जन और दिखा देता हूं। देखिए बिल्कुल लिखा हुआ है बाणी शीला और कुमार के बीच में है। इसमें भी कहीं भी वो शब्द नहीं लिखा हुआ जो लोग वो लोग बोल रहे हैं कि एग्जैक्ट या बिल्कुल वर्ड होना चाहिए दोस्तों। अब मैं इसकी आंसर की दिखा देता हूँ, क्वेश्चन नंबर 24 ये इसकी आंसर की है दोस्तों, जो कि ऑफिशियल आंसर की है। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं, इसकी पीडीएफ भी मेरे पास है, अगर किसी को चाहिए तो मुझे कांटेक्ट कर लें। देखिए एसएससी एसआई 2014 की ये की है, डेट देख सकते हैं, पेपर का कोड देख सकते हैं, triple nine T G nine दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 24 पे आ जा सकते हैं, ये फाइनल आंसर की है दोस्तों। और ये देखिए क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर इन्होंने बी माना हुआ है, इसका मतलब है इन्होंने क्वेश्चन को डिलीट नहीं किया है दोस्तों। अब आप लोग कहोगे इसके अंदर भी क्या मल्टीपल आंसर आ रहे हैं क्या दोस्तों, तो देखिए मैं आप लोगों को इसका भी एक्सप्लेन कर देता हूं। अगर इन लोगों के हिसाब से सोचें जिन लोगों ने ऑब्जेक्शन लगाया है कि कहीं भी बीच में बिठा लीजिए, तो देखो एक्चुअल आंसर तो इसका ये बन रहा है, समझ गए आप मेरी बात को। लेकिन अब इन लोगों के हिसाब से कि बिटवीन वर्ड के साथ एग्जैक्ट नहीं दिया हुआ है तो कहीं भी बिठा सकते हैं। तो इसमें भी देखिए अलग-अलग आर्ग्यूमेंट बन रहे हैं कि आप चाहें तो बाणी जो है उसको उसके बीच में बिठा सकते हैं। किसके बीच में, ये देखिए इसमें लिखा हुआ है, लिखा हुआ है Bani is in between Sheila and Kumar. देखिए अब जो बाणी है हमने यहाँ पे शीला और कुमार के बीच में बिठाई है पहली लाइन में, लेकिन इन लोगों के हिसाब से अगर मल्टीपल आंसर बनाए तो देखिए बाणी यहाँ पे बैठी हुई है लेकिन शीला इधर है और कुमार इधर है, यानी कि इनके बीच में भी सरोज और कृष्णा को बिठाया जा सकता है और इसके भी मल्टीपल आंसर आ सकते हैं दोस्तों। लेकिन ऐसा एसएससी ने बिल्कुल भी नहीं किया, इस क्वेश्चन को डिलीट नहीं किया दोस्तों, और इसके ऊपर बिल्कुल भी ऑब्जेक्शन लोगों ने लगाए थे लेकिन उन्होंने डिलीट नहीं माना, इसीलिए इसके बिहाफ पर जो हमारा क्वेश्चन है उसका भी आंसर सही होना चाहिए। एक ही साथ में दूसरा पेपर है दोस्तों, ये है एसएससी डाटा एंट्री ऑपरेटर, यानी कि एसएससी सीएचएसएल 28 अक्टूबर 2012 का पेपर है। पेपर कोड आप देख सकते हैं, सीयू नंबर आप देख सकते हैं। इसी तरीके का इसके अंदर भी एक क्वेश्चन आया हुआ है जिसके अंदर भी लिखा हुआ है Mohan is between Balu and Raju. इसमें भी मल्टीपल आंसर बन रहे हैं लेकिन बोर्ड ने भी इसको भी डिलीट नहीं किया है दोस्तों। आप चाहें तो मैं आप लोगों को इसकी भी आंसर की दिखा सकता हूं दोस्तों। इसकी आंसर की आप लोग देख लीजिए, इसकी आंसर की मैं आप लोगों को दिखा लेता हूं दोस्तों। इसकी ये आंसर की है और इसके अंदर ये 33 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, और आप देख सकते हैं 33 में ऑप्शन नंबर ए इन्होंने आंसर को ठीक माना है दोस्तों। तो अब आप लोग ही बताइए कि ऐसा बोर्ड ने क्यों किया दोस्तों।
तो देखा दोस्तों आपने किस तरीके से बोर्ड और ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने ऑब्जेक्शन लगाया था, उनकी कुछ गलती या उनके समझने की वजह से, क्योंकि रीजनिंग लॉजिक के ऊपर चलती है, तो उनका लॉजिक गलत लगाने की वजह से बोर्ड में तो ऐसे लोग बैठे हुए ही हैं जो ऑब्जेक्शन को देखा, उनको तो कुछ अता पता ही नहीं है और उन्होंने क्वेश्चन को डिलीट कर दिया। और ऐसे अभ्यर्थी जो एक नंबर या फिर एक से कम नंबर या पॉइंटों में कुछ मार्जिन की वजह से आज बेरोजगार की श्रेणी में बैठे हुए हैं और मानसिक प्रताड़ना का सामना कर रहे हैं दोस्तों, उनके लिए जिम्मेदार कौन होगा दोस्तों? तो आप सभी लोगों से मेरी हाथ जोड़कर विनती है दोस्तों, कृपया वीडियो को लाइक और शेयर इतना कर दीजिए कि ये उन लोगों तक पहुंच जाए जो कि इसके जिम्मेदार हैं दोस्तों। धन्यवाद।